So hey guys, welcome to my channel. आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा गया का Top 5 college के बारे में। तो बिना देर किए हुए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों नंबर फाइव की बात करें तो वो है mirza ghalib college, जिसे 1969 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये college मगध यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। ये एक माइनॉरिटी college है। यहाँ आपको रिजर्वेशन भी मिलेगा। यहाँ आपको कई तरह के कोर्सेज मिलेंगे, जैसे I A, I S C, I com. और वहीं वोकेशनल कोर्स की बात करें तो B C A, M C A, B B A, और यहाँ आपको स्कॉलरशिप भी दिया जाएगा। सो ये college काफ़ी अच्छा है। और वहीं नंबर फोर की बात करें तो वो college है Anugrah Memorial college gaya, जो ये college मगध यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। यहाँ आपको कई सारे कोर्सेज मिलेंगे। यहाँ भी आपको बी सी ए, बी बी ए, यहाँ की खास बात यह है कि यहाँ आपको लॉ के कोर्सेज भी मिलेंगी। यहाँ भी आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करें तो यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा होता है, जो इस college को अच्छा बनाता है। वहीं नंबर थ्री की बात करें तो वो आता है gaya college gaya, जो 1944 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये college भी मगध यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। यहाँ आपको कई सारे कोर्सेज मिलेंगे, I A, I S C, I com, M B A, M C A, B B A. यहाँ आपको बहुत सारा कोर्सेज मिलेगा। बी एड भी ये सब भी होता है। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ का मैनेजमेंट की बात करें तो वो काफ़ी अच्छा है, जो लोगों को अट्रैक्ट करता है इस college की ओर। यहाँ क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। और यहीं फीस की बात करें तो इस college की फीस उतना ज़्यादा नहीं है, यहाँ आप अफोर्ड कर सकते हैं। सो ये college काफ़ी अच्छा है। वहीं नंबर टू की बात करें तो वो आता है gaya college of engineering gaya, जिसे 2008 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये एक इंजीनियरिंग college है जो आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी पटना से एफिलिएटेड है। यहाँ आपको चार ब्रांचेज की पढ़ाई देखने को मिलेगी, जैसे computer science and engineering, civil engineering, electrical and electronics engineering, mechanical engineering. यहाँ आपको हॉस्टल फैसिलिटी, यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है। यहाँ प्लेसमेंट भी होता है, यहाँ आपको इंटर्नशिप भी मिलेगा। और यहाँ का इको, यहाँ का इन्वायरमेंट एक इको फ्रेंडली होता है। यहाँ आपको approx ten thousand per year fee लगेगा। और वहीं बात करें एडमिशन प्रोसेस की तो यहाँ एडमिशन प्रोसेस आपको जेईई मेंस का रैंक के अकॉर्डिंग लिया जाता है। सो ये college आपको इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा। तो दोस्तों नंबर वन की बात करें तो वो है एक यूनिवर्सिटी जो central university of south bihar है, जिसे 2009 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये एक वेल नोन सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। यहाँ आपको इंटीग्रेटेड कोर्सेज की पढ़ाई होती है, जैसे B A plus B Ed, B S C B Ed, B A L L B. यहाँ आपको मास्टर्स की भी पढ़ाई होती है। यहाँ आपको अगर एडमिशन लेना है तो यहाँ आपको सी you eight का एग्ज़ाम देना होगा। ये college फाइव हंड्रेड एकड़ में फैला है। यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अट्रैक्टिव है, जो काफ़ी स्टूडेंट को इस यूनिवर्सिटी की ओर अट्रैक्ट करता है। यहाँ फ़ी की बात करें तो यहाँ आपको twenty thousand per year approx fee लगता है। यहाँ की फैकल्टी काफ़ी अच्छी है। यहाँ आपको इंटर्नशिप प्रोवाइड किया जाएगा, यहाँ आपको क्वालिटी एजुकेशन दिया जाएगा। यहाँ कई सारे कल्चरल एनुअल फेस्ट ये सब काफ़ी बहुत कुछ होता है। यहाँ की हॉस्टल काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप एडमिशन बेफिक्र होकर ले सकते हैं। सो ये यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों आपको ये पांचों college यूनिवर्सिटी में कौन सी अच्छी लगी वो हमें कमेंट करके बताएं। और अगर आप गया का रहने वाले हैं या बाहर का भी रहने वाले हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ बिल्कुल ये सब college यूनिवर्सिटी में बेफिक्र होकर एडमिशन ले सकते हैं। सो that's all. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe our channel. That's all.